आज की जो मैं recipe बना रही हूँ मतलब जो सब्ज़ी बना रही हूँ, है तो काफ़ी सिंपल, लेकिन ना मेरे दिल के काफ़ी करीब है। तो इस recipe के साथ साथ एक स्टोरी आपको मैं बताऊँगी अपने बचपन की। तो चलिए recipe शुरू करते। तेल गर्म हो गया है, तेज़पत्ता डाल दिया, साथ ही मैंने प्याज बारीक कटे हुए डाल दिए, चार मीडियम साइज़ की प्याज, और प्याज को भून लेंगे। तो जब मैं छोटी थी ना मतलब स्कूल से आए तो कितनी भूख लगती है बच्चों को। तो जब मैं छोटी थी तो भूख लगती थी तो मम्मी ना अक्सर ये वाली सब्ज़ी ना बना के रखती थी। इसकी स्मेल ही ना बाहर जैसे दरवाजे तक ही पहुँचो तो समझ में आ जाता था कि मम्मी ने आज मेरी फेवरेट सब्ज़ी बनाई है। तो ये मुझे काफ़ी पसंद है सब्ज़ी, है एकदम सिंपल सी सब्ज़ी। आप बोलोगे कि पूनम इतनी सिंपल सब्ज़ी है और कैसे पसंद है, बट होता है कि कई बार हमको सिंपल सब्जियाँ ज़्यादा पसंद आती है, पनीर वनीर की सब्ज़ी पसंद नहीं आती, लेकिन ये वाली सब्जियाँ जो है सिंपल वाली जो बनती है ना वो काफ़ी पसंद आती है। यहाँ मैंने लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची और जीरा लिया है, इसको कूट कर रेडी कर लेती हूँ। लहसुन की क्वान्टिटी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, कम ज़्यादा। प्याज देखिए अच्छे से ये मतलब ब्राउन हो चुका है, थोड़ा बहुत इस, इस तरह से ब्राउन करना है, जलाना नहीं है। और उसके बाद ही कूटे हुए मसाले इसमें डालने, इसको कूट के डालिएगा, जैसे मेरी मम्मी डालती है, बनाती है, तो मैं उन्हीं की recipe शेयर कर रही हूँ, वैसे ही मैं बनाती हूँ। तो ये मम्मी का जो प्यार रहता है ना बच्चों के साथ कि बच्चे स्कूल से आएंगे और उनके लिए प्यारा सा खाना, मतलब उनको जो पसंद है वो बना के रखे। तो मम्मी बनाती थी मेरे लिए मेरे पसंद का फेवरेट खाना कि मेरी बेटी आएगी उसको भूख लगेगी तो मैं पहले से ही रेडी रखूँ। और इस सब्ज़ी के साथ चावल बहुत बहुत ज़्यादा मुझे पसंद है। तो आज ये मम्मी को मैं बहुत मिस कर रही थी, याद आ रही थी मम्मी की बनाते बनाते। मेरा बेटा भी अभी स्कूल से मुझे लग रहा था कि आएगा तो ये मैं सब्ज़ी उसके लिए पहले से ही बना के रखूँ। वो भी आती ना पूछता है मेरे से खाना क्या बनाया, जैसे घुसेगा मतलब आएगा घर में किचन में, खाना क्या बनाया मम्मी, बहुत भूख लगी है। <laughs> चलिए थोड़ा सा मैंने लहसुन अदरक को पका लिया, उसके बाद एक बड़ा चम्मच ना कश्मीरी लाल मिर्ची डाल दी और पाँच टमाटर पीसे हुए मैंने इसमें डाल दिए। कश्मीरी लाल मिर्ची से ना कलर बहुत ही अच्छा आता है सब्ज़ी का, इसलिए मैंने ये इस्तेमाल की है। टमाटर डाल दिया, अब टमाटर को हमें अच्छी तरह से पकाना है। तो यहाँ सब्ज़ी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है, उस हिसाब से प्याज और टमाटर मैंने लिए हैं। मतलब जितना प्याज ले रही हूँ ना उससे एक ज़्यादा करके टमाटर आप डालिएगा। तो पाँच टमाटर मीडियम साइज़ के। और चलिए टमाटर को पकाना है, थोड़ा सा मैं पानी ऐड कर लेती हूँ ताकि नीचे तले से चिपके ना। और नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, सब्ज़ी जितना नमक अभी डाल देंगे और टमाटर को अच्छे से पकने देंगे। आप चाहे तो कुकर का ढक्कन लगा के दो सीटी लगा लीजिएगा, जल्दी से ये जो ग्रेवी है पक जाती है। देखिए मैं इसको आराम से धीमी आंच पे पका रही हूँ, तो ढक कर इसको छोड़ देंगे आठ दस मिनट धीमी आंच पे, जब तक ये टमाटर पक नहीं जाता, ये पूरा सूख नहीं जाता है। तो ये देखिए ये फटाफट से सूख भी जाता है। अब जब तक साइड में चावल बनने मैं रख देती हूँ। और फिर ये देखिए ग्रेवी जो है बनकर हमारी तैयार है। मैं क्या करती हूँ, उसको ब्लेंड कर लेती हूँ। चाहे तो आप जो लकड़ी का जो आता है ना, मंदिरा बोलते हैं सिंधी में, उससे भी आप इसको आ, मतलब फ्लैट कर सकते हो, पतला कर सकते हो। तो मैंने तो हैंड ब्लेंडर का इस्तेमाल किया यहाँ पे। अब इसमें डालूंगी मैं आलू, तो चार आलू इसे बड़े बड़े पीसेस कट किए हुए, और साथ ही मटर है, काफ़ी सारे मटर, क्योंकि इसका सीज़न चल रहा है। तो मेरी मम्मी क्या करती थी ठंड में अक्सर ये वाली सब्ज़ी बनाती थी मेरे लिए, और जो मुझे ना पर्सनली बहुत पसंद है, पता नहीं क्यों पसंद है मुझे, लेकिन मुझे इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा लगता है। मतलब अगर साइड में इसके आप पनीर भी दे दोगे ना सब्ज़ी तो मैं पनीर नहीं खाऊँगी, मटर आलू की सब्ज़ी <laughs> खाऊँगी, मुझे काफ़ी पसंद है। आपको क्या पसंद है, आपकी मम्मी आपके लिए क्या बनाती थी जब आप छोटे थे, स्कूल से आते थे, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। या मैंने एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर यहाँ पर डाल दिया। अब इसको अच्छे से भुनना है हमें। तीन से चार मिनट या पाँच मिनट भी आप अच्छी तरह से सब्ज़ी को भुनेंगे ना, इससे इसका फ्लेवर जो है ना और बढ़ता है। ऐसे नहीं कि तुरंत पानी डाल दिया और सीटी लगा ली, नहीं, चार पाँच मिनट अच्छी तरह से भुनाई कर लीजिए इसकी ग्रेवी के साथ, तो उससे स्वाद बढ़ता है। अब इसमें ना थोड़ा सा किचन किंग मसाला और गरम मसाला one fourth one four teaspoon जितना मैं डाल दे रही हूँ। मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आए थे कि किचन किंग मसाला आप कहाँ से लेते हो, कैसा रहता है। जैसे नॉर्मली गरम मसाला, सांबर मसाला, छोले मसाले मिलते हैं ना अलग अलग ब्रांड्स के किराना शॉप में आपको मिल जाएँगे, तो वैसे किचन किंग मसाला भी मिलता है, सेम ब्रांड में आपको मिल जाएगा जो आप बाकी मसाले इस्तेमाल करते हो ना, तो ईजिली ये मिल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये मैंने मसाले डाल दिए, थोड़े बारीक कटे हुए हरे धनिए डाल दिए, मिक्स कर लिया। उसके बाद पानी डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, मतलब आपको जितना पतला या गाढ़ा चाहिए रस्सा ना, उस हिसाब से आप पानी डालेंगे। तो मैं पानी कम ही इस्तेमाल कर रही हूँ, एक से सवा ग्लास करीब डाल दिया मैंने, क्योंकि मैं थोड़ा सी गाढ़ा रस्सा बना रही हूँ ताकि मैं रोटी के साथ भी सर्व कर सकूँ और चावल के साथ भी सर्व कर सकूँ इसको मैं, क्योंकि मेरे बेटे को ना दोनों पसंद है, रोटी भी चाहिए चावल भी चाहिए। <laughs> तो कुकर का ढक्कन लगा देंगे और इसको मीडियम फ्लेम पे दो सीटी आने तक पका लेंगे और उसके बाद अच्छी तरह से कुकर को ठंडा होने देंगे और फिर मेरी फेवरेट सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। आपकी क्या फेवरेट है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि हम सब जान सकें हम सबकी फेवरेट जो सिंपल सब्जियां होती है कौन कौन सी है। तो ये देखिए सब्जी तो तैयार है बिल्कुल, बारीक कटे हुए हरे धनिए थोड़े से ऊपर से मैं डाल दे रही हूँ। और मैंने ना चावल भी बनाई, रोटी भी बनाई और अपने बेटे को मैं ये अभी दूंगी, ये स्कूल से आएगा और इसको मैं खाना दूंगी, उसको भी बहुत पसंद आती है ये सब्जी, जैसे मेरे को पसंद है ना उसको भी ये सिंपल सब्जियां बहुत पसंद आती है। आज का वीडियो आपको कैसे लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। कौन सी सिटी से वीडियो देख रहे हो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और इसे आप भी ट्राई कीजिएगा, एकदम सिंपल सी सब्जी है, आपको भी बेहद पसंद आएगी मेरी तरह। और हाँ, चावल के साथ ज़रूर खाइएगा इसको, चावल के साथ मस्त लगती है ये।
Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।